नमस्कार, मैं हूं निवेदिता। सपा मुखिया akhilesh yadav के खिलाफ चुनाव लड़ रहे dinesh lal Yadav बीजेपी से टिकट मिलने के बाद से ही azamgarh में जबरदस्त चुनाव प्रचार कर रहे हैं। इस भीषण गर्मी में भी nirahua जनता से आशीर्वाद लेने के लिए हर गली हर घर पहुंच रहे हैं और लोगों से वादा कर रहे हैं कि एक बार जिता दीजिए, वो जीतने के बाद azamgarh छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। इस वादे के अलावा nirahua ने आजमगढ़ की जनता से एक और वादा किया था जो जीतने के बाद पूरा करेंगे। फिलहाल तो azamgarh में चुनाव 12 मई को होना है और नतीजे 23 मई को आएंगे, लेकिन चुनाव और वोटिंग से पहले ही azamgarh के चौकीदार nirahua ने यहां की जनता से किया वादा पूरा कर दिया। दरअसल एनएमएफ news से बात करते हुए बीजेपी उम्मीदवार dinesh lal Yadav nirahua ने azamgarh से वादा किया था कि जीतने पर सबसे पहला काम यहां विश्वविद्यालय का निर्माण होगा।
अगर सर azamgarh की जनता आपको तहे दिल से जिताती है और हमारी भी उम्मीद है पूरी जिस तरह से आप मेहनत कर रहे हैं, तो ऐसे में एक सवाल ये बनता है कि आपने ज़मीनी स्तर पे देखा है तो पहला काम क्या करना चाहिए?
पहला काम तो मैं वो करना चाहूँगा जो करने के लिए मुझे मुख्यमंत्री जी ने भेजा है। सबसे पहले azamgarh के लोगों को आज तक धोखे में रखकर और उनको इमोशनली ब्लैकमेल करके जाति के नाम पे akhilesh yadav जी उनको भरमा करके अपने पीछे पीछे घुमाते रहे। वो चाहते हैं कि वो पढ़े लिखे नहीं। अभी कल ही वो आए यहाँ पर्चा दाखिला के लिए और उन्होंने कहा, उनकी बात सुन के मैं दंग रह गया कि ये किस तरह की राजनीति कर रहे हैं आप। उन्होंने कहा कि परीक्षा की जरूरत क्या है, बच्चे दौड़ निकाल लें, बस उनको भर्ती कर दिया जाए, उनको परीक्षा देने की जरूरत नहीं है। तो ये सोच उनकी बताती है कि वो किस तरह की राजनीति कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि यहाँ के बच्चों, बच्चे जो है वो पढ़े ना, अनपढ़ रहें। अगर कोई बच्चा स्कूल नहीं गया, उसका बाप पूछेगा बेटा स्कूल क्यों नहीं गए, तो बच्चा कहेगा ना कि क्यों स्कूल जाऊं, परीक्षा तो होनी नहीं है, मैं तो खाली दौड़ूंगा और मैं नौकरी पा जाऊंगा। तो वो चाहते हैं कि यहाँ के लोग अनपढ़ रहें और वो उनको गुलाम बना करके अपने पीछे पीछे घुमाते रहें और लोग उनके नाम की माला जपते रहें। अगर लोग पढ़ लिख लिए तो उनका विरोध करेंगे, क्योंकि वो गलत राह पे चल रहे हैं, वो गलत राजनीति कर रहे हैं। ये लोगों को पढ़ेंगे लिखेंगे समझ आ जाएगा, तो इसलिए वो नहीं चाहते हैं। पर हमारे मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी सबसे पहले चाहते हैं कि azamgarh में विश्वविद्यालय बने और जैसे ही ये चुनाव खत्म होगा, पहला काम तो यही करने वाले हम लोग कि पहले हम विश्वविद्यालय का निर्माण यहाँ शुरू करेंगे। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें हैं, एक एक करके करेंगे, बहुत सारा काम है।
निरहुआ ने जनता से विश्वविद्यालय निर्माण का जो वादा किया था, सीएम योगी भी उनके इस वादे पर गंभीरता से काम कर रहे हैं। इस बात का जिक्र सीएम योगी ने azamgarh की दूसरी रैली में किया और यहां की जनता को खुशखबरी भी दी। उनकी सरकार ने विश्वविद्यालय की स्वीकृति दे दी है और निरहुआ के जीतने के बाद शिलान्यास भी करने योगी खुद आएंगे।
भाइयों बहनों, आपके यहाँ मांग होती थी बहुत दिनों से कि azamgarh ने बड़े-बड़े साहित्यकार दिए, बड़े-बड़े क्रांतिकारी दिए, लेकिन विश्वविद्यालय नहीं है। मैं पिछली बार आया था, यहाँ के तमाम प्रतिष्ठित लोग मुझे मिले थे। और भाइयों बहनों, निरहुआ को और नीलम सोनकर जी को जिताइए, विश्वविद्यालय का शिलान्यास करने भी मैं यहीं आऊंगा azamgarh में, चिंता मत करिए।
अखिलेश को चुनौती दे रहे dinesh lal Yadav निरहुआ की जीत का फैसला तो वैसे 23 मई को होगा, लेकिन उससे पहले azamgarh के चौकीदार निरहुआ ने इस जिले को पहला तोहफा दिया और चुनाव के बाद जल्द ही सीएम योगी इसका शिलान्यास भी करेंगे। यानी जिस तरह से निरहुआ ने जीत से पहले ही azamgarh को ये सौगात दिलाई, वो उनकी मेहनत और सीएम योगी का उन पर भरोसा ही था। बात इस सीट की करें तो यहां से 2014 में मुलायम सिंह ने जीत दर्ज की थी, लेकिन वो जीत के बाद दोबारा azamgarh लौटे ही नहीं। इसी वजह से जनता के लिए जी जान से मेहनत करने का वादा करने वाले निरहुआ मुलायम की गैरहाजिरी को भी मुद्दा बनाकर लगातार सपा पर हमला कर रहे हैं। उन्होंने तो वादा भी किया है कि जीतने के बाद निरहुआ मुंबई नहीं जाएंगे, यहीं जनता की सेवा करेंगे। अब देखना यह है कि निरहुआ की मेहनत पर azamgarh की जनता जीत की मोहर लगाती भी है या नहीं।
लोकसभा का चुनाव छठे चरण के लिए आप सबका आह्वान करने के लिए कुछ ही देर में देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र modi जी का आगमन हम सब के बीच में होने वाला है। हम सब जानते हैं azamgarh अपनी बहादुरी के लिए, अपने शौर्य और पराक्रम के लिए, साहित्यिक जगत में की गई सेवाओं के लिए सदैव विख्यात रहा है। लेकिन भाइयों बहनों, azamgarh के सामने पिछली सरकारों ने पहचान का एक संकट खड़ा किया।
और पहचान के संकट से उभारने के लिए ही मुझे आपके बीच में आना पड़ रहा है, बार बार मुझे आना पड़ा है। याद करिए 2007-8 में जब सिबली नेशनल कॉलेज में अजीत राय की हत्या हुई थी, तब भी मैं आज से 12-13 वर्ष पहले यहाँ पर आंदोलन करने के लिए आपके बीच में आया था। और तब भी मैंने आप लोगों से कहा था कि azamgarh को आतंक की धरती मत बनने दो। azamgarh अपनी साहित्य, अपनी कला और अपनी समृद्ध परंपरा के लिए देश और दुनिया में जाना जाए। जहाँ हम एक और पोल्ट्री उद्योग के रूप में azamgarh की पहचान को azamgarh के साहित्यकारों के माध्यम से, azamgarh के युवाओं की ऊर्जा के माध्यम से देश और दुनिया के सामने प्रस्तुत करना चाहते हैं, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस हो, सपा हो, बसपा हो, इन सभी दलों ने आपको केवल वोट बैंक के रूप में इस्तेमाल करके azamgarh को आतंक की भूमि के रूप में प्रस्तुत करने का कुत्सित प्रयास किया। और उसका परिणाम क्या था? उत्तर प्रदेश का नौजवान, azamgarh का नौजवान जब देश के अंदर किसी राज्य में जाता था, नौकरी नहीं पाता था, किराए पे मकान नहीं पाता था, और बटाला हाउस की घटना के बाद तो ऐसी स्थिति पैदा हो गई थी कि azamgarh का नौजवान अगर कहीं मुंबई में, दिल्ली में या देश के किसी शहर में जाता था, होटल या धर्मशाला में भी उसको कमरा नहीं मिल पाता था। यह स्थिति पैदा की किसने? जो लोग आपको अपमानित करने के साथ-साथ azamgarh के इन नौजवानों के सामने पहचान का संकट खड़ा किए, वही लोग आज आपके सामने रहनुमा बनकर के फिर आपको जाति, क्षेत्र और भाषा के आधार पर बांटने के लिए फिर आ गए हैं। भाइयों बहनों, आप याद करिए, हमारी सरकार आई थी, हमने पहला काम किया, लघु और सीमांत किसानों के कर्ज को माफ करने का काम किया। हमने दूसरा कार्य किया, जितने अवैध बूचड़खाने थे, एक झटके में सभी अवैध बूचड़खाने हमने प्रदेश में बंद करवा दिए। हमने तीसरा काम किया, बहन बेटियों की इज्जत के साथ खिलवाड़ करने वाले सौदों के खिलाफ एंटी रोमियो स्क्वाड का गठन किया। हमने चौथा कार्य किया कि सपा बसपा की सरकार में राजनीतिक संरक्षण में जिन लोगों ने सरकारी जमीनों पर कब्जा किया था, उन जमीनों को कब्जों से मुक्त करके हमने पूरे प्रदेश के अंदर एंटी भूमाफिया टास्क फोर्स का गठन किया। हमने छुड़ाई गई जमीनों पर गौशालाएं बनाई, विश्वविद्यालय बनाने जा रहे हैं, मेडिकल कॉलेज बनाए जा रहे हैं, पॉलिटेक्निक डिग्री कॉलेज बनाए जा रहे हैं और बची हुई भूमि पर गरीबों को हम लोगों ने वितरित करने का कार्य बची हुई भूमि का भी किया। हमारी सरकार आई, हमने पांचवां कार्य किया। आजकल आप देख रहे होंगे गेहूं की फसल पैदा हुई है। दो वर्ष पहले किसानों को एक कुंटल गेहूं का दाम 900 से 1000 रुपया नहीं मिल पाता था। आज आप जाइए, किसी भी क्रय केंद्र में जाएंगे, क्रय केंद्र में गेहूं लेकर के जाएंगे तो भाइयों बहनों गेहूं क्रय होगा, पर्ची मिलेगी और 48 घंटे के अंदर 1860 रुपए आपके खाते में पहुंच जाएगा। किसानों के लिए उनकी उपज का डेढ़ गुना से अधिक दाम देने की कार्रवाई हमारी सरकार ने आने के बाद प्रारंभ किया। गन्ना किसानों के गन्ना मूल्य का बकाया भुगतान करने के साथ साथ सपा बसपा की सरकार में जो चीनी मिलें बंद हो गई थी या जिन चीनी मिलों को इन्होंने बेच दिया था, उन चीनी मिलों को फिर से प्रारंभ करने की कार्रवाई हमारी सरकार ने की और यह भी तय किया कि चीनी मिलों को बेचने वाले लोगों को भी जेल के अंदर भेजने की कार्रवाई होगी।